नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं फलित ज्योतिष सीखने के क्रम में आज इस कार्यक्रम का छठवां भाग लेकर। आज हम ग्रहों के उच्च और नीच अवस्था के बारे में जानेंगे। किस राशि में ग्रह उच्च का होता है तो किस राशि में ग्रह नीच का, ये याद रखना एक ज्योतिषी के लिए, एक जन्म कुंडली अध्ययन कर रहे व्यक्ति के लिए अत्यंत आवश्यक है। जन्म कुंडली में ग्रह उच्च का हो तो सर्वाधिक श्रेष्ठ फल प्रदायक होता है और नीच का हो तो सर्वाधिक कष्ट प्रदायक, अगर उस पर कोई और सूत्र लागू ना हो रहा हो जैसे नीच भंग इत्यादि, तो वो बेहद कष्ट प्रदायक होता है। जैसे उच्च का ग्रह बलवान होता है वैसे ही नीच का ग्रह भी बली होता है, वो कमजोर नहीं होता। और वो जातक के जीवन काल में विशेषकर अपनी दशा अंतर्दशा में बेहद कष्ट प्रदान करता है। ग्रह किस अंश पर परमोच्च होते हैं तो किस अंश पर परम नीच, क्योंकि ग्रह अगर अपने परमोच्च अंश पर हो तो पूरी कुंडली की स्थिति को बदल कर रख देंगे। कोई भी एक ग्रह अगर परमोच्च अंश पर है तो कुंडली में वो सर्वाधिक श्रेष्ठ राजयोग कारक बन जाएगा और परम नीच अंश पर है तो पूरी कुंडली को कमजोर करके रख देगा, सारे राजयोगों को भंग कर देगा। तो इसलिए जन्म कुंडली अध्ययन कर रहे व्यक्ति को ग्रहों की उच्च अवस्था, नीच अवस्था और किस अंश पर परमोच्च और किस अंश पर परम नीच का ग्रह होता है, ये अवश्य याद रखना चाहिए। मैं यहां पर एक चार्ट आप सबके सम्मुख रख देता हूं, इस चार्ट को आप देख लीजिए, इससे आपको बेहद आसानी हो जाएगी और इसके आधार पर आप ग्रहों की स्थितियों को समझ सकेंगे। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो आप ये जानिए कि ग्रह जिस राशि में उच्च का होता है ठीक उसकी उससे सातवीं राशि में नीच का होता है। अब यह बड़ा सरल है कि जहां आप ऊंचाई पर होंगे, गिरने पर ठीक उसके सामने ही आप नीचे होंगे। यहां पर कोई ज्योतिषीय तर्क मत लगाइए, हमेशा याद रखिए कि ज्योतिष को समझने के लिए बेहद सरल स्थिति का इस्तेमाल जब आप करेंगे तो ये चीजें जो कि आपके आम जीवन से जुड़ी हुई हों आपको याद नहीं रखनी पड़ेंगी, क्योंकि आम जनजीवन में हमारी घटनाएं रोज घटित हो रही हैं। तो क्या दिखाई पड़ता है कि जहां हम ऊपर बढ़े हैं वहीं ठीक नीचे हम गिरेंगे, अगर नीचे होंगे तो वहीं, यानी जहां ग्रह उच्च का हुआ ठीक उसके सामने यानी सातवीं राशि में वो नीच का होता है। अब क्यों और कहां किस प्रकार वो उच्च का होता है, इसमें शास्त्रीय तर्क क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मुख्य बताऊंगा कि मैं इस पर कौन सा आधार दिमाग में रखता हूं और आपको यही तर्क अपने दिमाग में रखना होगा, क्योंकि आम जनजीवन में आप इसे घटित होते हुए देखेंगे। सबसे पहले ग्रहों के अंश के बारे में आपको याद कर लेना होगा। सबसे पहले बात करेंगे ग्रहों के राजा सूर्य की। ये मेष राशि में उच्च के होते हैं और ठीक इसके सामने नीचे कौन सी राशि आएगी? अगर मेष को ऊंचे रख ऊपर रखेंगे तो नीचे तुला राशि आ जाएगी, तो तुला राशि में ये नीच के होते हैं। दस अंश पर परमोच्च होते हैं तो ठीक दस अंश पर परम नीच। चंद्रमा की अगर हम बात करें तो ये वृषभ राशि में उच्च के होते हैं, तो ठीक वृषभ को ऊपर रखेंगे तो वृश्चिक सामने आ जाएगी। तीन अंश पर ये वृषभ राशि में परमोच्च होते हैं और तीन अंश पर वृश्चिक राशि में परम नीच। मंगल की बात करिए, मंगल मकर राशि में अट्ठाईस अंश पर परमोच्च होते हैं। नोट करिएगा, मंगल मकर राशि में उच्च के होते हैं, तो मकर को अगर आप ऊपर रखेंगे तो नीचे कर्क राशि आ जाएगी, तो कर्क राशि में ये नीच के होते हैं, अट्ठाईस अंश पर परमोच्च होते हैं और अट्ठाईस अंश पर वृश्चिक कर्क में परम नीच होते हैं। मकर में अट्ठाईस अंश पर परमोच्च और कर्क में अट्ठाईस अंश पर परम नीच। बुध की अगर हम बात करें तो बुध कन्या राशि में उच्च के होते हैं, जो कि उनकी खुद की राशि है, क्यों आगे बताऊंगा। और ठीक उसके सामने मीन राशि आ जाती है, मीन राशि में परम नीच होते हैं पंद्रह अंश पर, यानी पंद्रह अंश पर परमोच्च तो ठीक पंद्रह अंश पर ही परम नीच होते हैं ये। गुरु की अगर हम बात करें तो गुरु कर्क राशि में उच्च के होते हैं और ठीक उसके सामने मकर राशि, यानी कर्क को ऊपर रखेंगे तो नीचे मकर राशि आ जाएगी, तो ठीक मकर राशि में पांच अंश पर गुरु परमोच्च और पांच अंश पर ही परम नीच होते हैं। शुक्र की अगर हम बात करेंगे तो ये मीन में, गुरु की राशि में मीन में परमोच्च, और मीन को अगर आप ऊपर रख दें तो आपको ठीक नीचे दिखाई पड़ेगा कन्या राशि। कन्या राशि में ये नीच के होते हैं सत्ताईस अंश पर परमोच्च और सत्ताईस पर ही परम नीच। शनि की बात करेंगे तो तुला में, तुला में ये उच्च के होते हैं, तो ठीक ऊपर अगर तुला को रखेंगे तो नीचे मेष आ जाएगा। मेष राशि में ये नीच के होते हैं, बीस अंश पर परमोच्च और बीस अंश पर ही परम नीच। राहु और केतु के लिए दो दो राशियां ऋषियों के मत में, कोई मिथुन कहता है तो कोई वृषभ कहता है। पंद्रह अंश पर ये उच्च के होते हैं और ठीक पंद्रह अंश पर परम नीच के। तो अगर आप मिथुन राशि रखते हैं तो ठीक सामने धनु राशि आएगी। धनु राशि में राहु नीच के होंगे और मिथुन में उच्च के, पंद्रह अंश पर परमोच्च और पंद्रह अंश पर ही परम नीच। अगर बात आप वृषभ की मान के चलते हैं तो वृषभ में पंद्रह अंश पर परमोच्च, तो ठीक सामने वृश्चिक राशि होगी, वृश्चिक राशि में पंद्रह अंश पर परम नीच। और केतु की बात करें तो ठीक उसके विपरीत होते हैं, धनु में ये उच्च के होते हैं पंद्रह अंश पर, तो सीधी सी बात है कि मिथुन में ये पंद्रह अंश पर परम नीच के हो जाएंगे। अथवा अगर आप वृषभ और वृश्चिक मानते हैं, मानते ही हैं, अब ऋषियों की गणना है तो हम मानते ही हैं, दोनों मानते हैं, तो उसमें पंद्रह अंश पर ये उच्च और नीच के होते हैं। ये तो आपने उच्च और नीच की स्थिति और अंश को याद रखा। जैसा कि मैंने कहा कि ग्रह अपने परमोच्च अंश पर हो या परम नीच अंश पर हो तो ये सबसे ज्यादा घातक और सबसे ज्यादा फायदा देने वाला होता है। परमोच्च अंश का ग्रह सर्वाधिक श्रेष्ठ फल प्रदायक होता है, तो परम नीच का ग्रह सर्वाधिक कष्ट और नुकसानदेह। अब हमें जानना है कि जो शास्त्रीय विधि है, क्यों ग्रह परमोच्च अंश पर कहां प्राप्त हो रहा है और क्यों हो रहा है। सामान्य ऋषियों की बातें मैं कुछ बातों में, लेकिन मुख्य मैं अपनी बात आपको बताऊंगा जो कि आपको याद रखना बेहद सरल और आपको आम जनजीवन में दिखाई पड़ेगा। सूर्य दस अंश पर मेष राशि में परमोच्च होते हैं। अब दस अंश पर मेष राशि में जहां वो परमोच्च हो रहे हैं वहां पर केतु का नक्षत्र होता है अश्विनी नक्षत्र। अब सूर्य कौन है? तो सूर्य है आत्मा। आत्मा मोक्ष के कारक के नक्षत्र में जब जाए तो परमोच्चता हासिल कर ले, ऐसा ऋषियों का मानना है। सीधी सी बात है कि आत्मा को सदगति मोक्ष मिल जाए तो वही उसकी परम उच्च स्थिति है। चंद्रमा की हम बात करें तो चंद्रमा मन है और सूर्य आत्मा। मन और आत्मा का एकीकृत हो जाना ही मन को उच्चता प्राप्त कर देता है। तो सूर्य के नक्षत्र कृत्तिका में ये वृषभ राशि में परमोच्च हो जाते हैं। मंगल की अगर हम बात करें तो ये खुद के नक्षत्र में, चित्रा नक्षत्र में, लेकिन अट्ठाईस अंश पर शनि की राशि में, शनि को ये अपनी शत्रु राशि मानते हैं, शनि को शत्रु मानते हैं। अब शत्रु के घर में जाहिर सी बात है कि ये सेनापति अपने ही नक्षत्र में होगा तो उसे परमोच्चता हासिल होगी। इसी तरह से बाकी के ग्रहों के लिए भी ऋषियों ने अपना तर्क दिया। बुध को कहा कि ये चंद्रमा के नक्षत्र में परमोच्चता को प्राप्त करते हैं और गुरु को शनि पुष्य के नक्षत्र में जहां शून्यता होती है वहां पर। शुक्र के लिए कहा बुध के नक्षत्र रेवती पर यह परमोच्चता को हासिल करते हैं, तो शनि के लिए कहा कि ये गुरु के नक्षत्र में परमोच्चता को हासिल करते हैं। अब मेरी बारी आती है कि मैं इस पर कौन सा तर्क रखना चाहता हूं, उसको जरा समझिए। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे सूर्य की। सूर्य कौन है? तो सूर्य है ग्रहों के राजा, और कहां पर वो उच्च के होते हैं? तो वो मंगल की राशि में उच्च के होते हैं। मंगल कौन? सेनापति। अब जरा गौर करिए कि राजा को परमोच्चता कहां मिलेगी? गुरु के यहां मिल सकती है? नहीं। राजघराने में मिल सकती है? नहीं। अपने युवराज के घर में मिल सकती है? नहीं। फिर राजा को परमोच्चता वहीं मिलेगी जहां उसको बल देने वाला खड़ा होगा।
राजा को जब बल देने वाला साथ उसके खड़ा हो तो उसे परमोच्चता मिल जाएगी। यानी मंगल की राशि में मैं सामान्य परमोच्च अंश के बारे में आपको बता दिया कि उस समय वहां नक्षत्र होता है इसलिए परमोच्च, लेकिन क्यों उच्च का होता है यह मैं आपको अब समझा रहा हूं। आप अपने आम जनमानस में, आम जनजीवन में इसको जोड़ करके देखिए, आपको समझ में आएगा कि राजा को उच्चता क्यों प्राप्त होगी और कहां प्राप्त होगी। तो जहां उसको बल मिलेगा, और बल कहां मिलेगा तो सेनापति के पास, सेनापति के पास उसे बल मिलेगा, उसे उच्चता मिलेगी। चंद्रमा की अगर हम बात करें तो चंद्रमा को अगर आप उच्च और नीच की स्थिति में देखें तो जब वो उच्च और नीच की स्थिति में होते हैं तब मृत अवस्था में होते हैं। क्यों? वृषभ में उच्च के होते हैं और वृषभ सम राशि है जहां की उल्टी स्थिति होती है, आने वाले दिनों में इसके बारे में बताऊंगा, तो वहां पर वो मृत होते हैं और जहां नीच होते हैं वहां भी मृत होते हैं। इसके लिए सामान्य सा तर्क है कि मन कभी न तो उच्च का होता है न कभी नीच का होता है। मन की स्थिति तो यथावत है, उसके इस्तेमाल करने वाले की स्थिति पर निर्भर करता है कि जो उसको उस मन को इस्तेमाल कर रहा है उसकी स्थिति क्या है। मन को अपना अपने घोड़ों की रथ मन को लगाम उसके हाथ में दे दिया या अपने कंट्रोल में मन को रखा है। जैसा मन को आप रखना चाहेंगे वैसा ही मन होगा। मन को न तो उच्च होने देना न नीच। मन के घोड़े का लगाम हमें अपने हाथ में रखना होता है। बस सामान्य सा तर्क है। मंगल की बात करिए, मंगल शनि की राशि में उच्च के क्यों होते हैं? बड़ा सरल तर्क है, समझिए। एक सेनापति उसको सबसे ज्यादा बल कहां मिलेगा? इसको एक आम जनजीवन में देखिए। अगर आपके घर में नौकर वगैरह हैं, आपके घर में नौकर हैं, तो जो पुराना नौकर है जो बहुत दिनों से है, या यूं कहें कि नौकर मत कहिए आप, आप समझ लीजिए कि एक मालिक हैं आप और आपके पास एक ऐसा व्यक्ति है जो मुनीम है आपका, या ऊंचे पद पर है आपके यहां, नौकरों में आपके यहां ऊंचे पद पर है, तो जाहिर सी बात है उसका बल आपके घर में तो वो दिखा नहीं सकता, तो वो कहां दिखाएगा? तो जो दास हैं, जो सबसे नीचे क्रम में हैं, उनके पास ही जाकर के वो अपना बलाबल प्रदर्शित कर सकता है। शनि दासों के कारक हैं, शनि दासों के कारक हैं। तो सीधी सी बात है कि एक दास, दास और दास का भी दास, उदाहरण से समझिए कि सेनापति होने का अर्थ क्या है? राजा के अधीनस्थ होना, और दास, दास भी राजा के अधीनस्थ है, लेकिन ये सेनापति के भी अधीनस्थ हो जाएगा। तो सीधी सी बात है कि सेनापति को अगर अपना बल प्रयोग करने का मौका मिलेगा, जहां सहनशाही दिखाने का मौका मिलेगा, वो कौन सा घर होगा? जाहिर सी बात है उस राजघराने में दास का घर होगा। राजघराने में ना तो राजा के यहां जाके अपना प्रभुत्व दिखा सकता है, ना रानी के यहां, ना युवराज के यहां, और गुरु के यहां दिखा नहीं सकता, क्योंकि गुरु के यहां खुद जाकर के राजा जब झुकते हैं तो सेनापति तो अपना बल दिखा नहीं सकता, फिर कहां दिखाएगा? एक ही जगह है, दास के यहां, तो वहीं जाकर के उसको उच्चता मिलती है। अब अगर हम बात बुध की करें तो बुध को उच्चता कन्या में क्यों मिलती है? सीधी सी बात है कि एक बालक जब किसी के घर में जाता है, किसी के यहां, तो क्या उसे वो छूट मिल पाती है जो उसे अपने घर में मिलती है? जवाब है ना। अपने घर में जो सहनशाहियत उसको मिलती है उसे कहीं नहीं मिलती। अपने घर में वो जो चाहे करे, जो उत्पात करना चाहे करे, क्योंकि औरों के घर में माता पिता भी डांटने के लिए तैयार होते हैं और उसको भी होता है, समझ तो होती है कि नहीं नुकसान कर सकते हैं। तो बालक ठीक अपने घर में ही उच्च का हो सकता है और कहीं नहीं, और कहीं नहीं वो उच्च का होगा। जस्ट गुरु के लिए आइए, गुरु पांच अंश पर उच्च के और नीच के होते हैं, जहां वो मृत अवस्था में होते हैं। चंद्रमा और गुरु दोनों की ये स्थिति है। गुरु ज्ञान है, ज्ञान न तो उच्च का होता है न नीच का। ज्ञान की स्थिति यथावत है, इस्तेमाल करने वाले पर निर्भर कर रहा है। ज्ञान तो सदैव एक ही स्थिति में है, ज्ञान कैसा भी हो वो सदैव एक स्थिति में ही है, न वो उच्च का है न नीच का है, सदैव एक स्थिति है उसकी। शुक्र की हम बात करें, शुक्र कौन? शुक्र है भोग, ऐश्वर्य। एक आम साधारण परिस्थितियों में देखें तो एक ऐसे ऐसा व्यक्ति, एक ऐसी स्त्री कह लीजिए, क्योंकि शुक्र को स्त्री का कारक कहा गया तो स्त्री पर ही मैं इसको सिद्ध करना चाहूंगा, या फिर आप पुरुष पर भी इसको आप दर्शा सकते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जो परम भोगी हो, मानवीय गुण है, मानवीय गुण है कि चोर सदैव साधु से प्रभावित होता है, चोर सदैव साधु से प्रभावित होता है, तो साधु के मन में भी कहीं ना कहीं चोर के उन गुणों को देखकर आकर्षण उत्पन्न होता है। जैसे पुरुष स्त्री से आकर्षित होता है, वैसे ही स्त्री पुरुष से, यह विपरीत के प्रति आकर्षण का गुण है। तो एक भोग कर रहा व्यक्ति ज्ञान की स्थिति में सर्वाधिक उसकी दिलचस्पी होगी। इसके लिए कहानी प्रसिद्ध है, एक वेश्या की कहानी, जो अपने यहां रख रह करके, और उसके ठीक सामने साधुओं का एक मठ था, तो वो दिन भर, वेश्या थी बेचारी, लेकिन दिन भर सोचती थी कि साधु देखो कितने तपस्या तपस्वी हैं, तपस्या कर रहे हैं। दिन भर उसका मन उन्हीं में लगा रहता था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपनी चीजों से विरक्ति ढूंढ रही थी, दुखी थी। ऐसा ही होता है जब कोई चीज हमें प्राप्त हो जाता है तो उससे हम विलग भागना चाहते हैं, अलग भागना चाहते हैं। लेकिन सामने बैठे रहे साधु, उनका केवल ध्यान उस वेश्या के घर में जा रहे लोगों के और उस वेश्या की सोच को लेकर कितना आनंद ले रहे होंगे सब। तो कहने का तात्पर्य उल्टा, विपरीत। तो शुक्र भोग है, जैसे ही ज्ञान की राशि में वो आता है उसे उच्चता मिल जाती है। गुरु की राशि है, भले साधारण राशि है, क्योंकि गुरु के घर में तो कोई जाकर उच्च नहीं हो सकता, तो गुरु के साधारण घर में ही जाकर के जैसे उसको ज्ञान का मौका मिलता है उसे उच्चता मिलती है। अब वही बात अगर शनिदेव की करें तो शनिदेव के लिए अगर देखा जाए तो शनिदेव को कहां उच्चता मिलती है? तो शुक्र की राशि में। बड़ा साधारण सा एक उदाहरण मैंने पहले भी दिया था इसके लिए, और यह सटीक जबरदस्त उदाहरण है कि अगर आपके घर में नौकर चाकर हैं तो उनके कार्यों पर जरा सा आप नजर डालिए कि सफाई करते करते आपके सुंदर से बिस्तर पे जहां उसको थोड़ा सा एक सेकंड के लिए मौका मिला बैठ के देखेगा कैसा लगता है, उसको आनंद उसी में मिलेगा। तो शुक्र को, शुक्र की राशि भोग की राशि है और दास को जैसे ही भोग की राशि में जाने को मिलता है उसे आनंद आ जाता है, आ वो उच्चता को प्राप्त कर लेता है। अब इसके पीछे का रहस्य बीस अंश तक ही क्यों, यह भी बड़ा जबरदस्त विचारणीय तथ्य है, यह भी बड़ा जबरदस्त विचारणीय तथ्य है। लेकिन आज मैं आपको बस इतना ही बताऊंगा, क्योंकि अगले सप्ताह मुझे फिर इस विषय को समझाना होगा कि उतने ही अंश पर क्यों होते हैं और फिर नीच के क्यों होते हैं। तो आज जितने तथ्यों को मैंने आपको बताया इसे नोट करिए। अब सवाल उठता है कि जो ऋषियों ने बताया उसमें क्या दिक्कत है, उसे याद करना पड़ेगा, उसे याद करना पड़ेगा और नक्षत्रों के साथ याद करना पड़ेगा। कई बार जब आप अपने काम में व्यस्त हो तो आपको वो तर्क, वो नक्षत्र याद करना मुश्किल हो जाएगा। फिर सरल है, ये आपके आम जनजीवन में आप घटित होते देख सकते हैं, आम जनजीवन में घटित होते हुए देख सकते हैं, इसमें याद कुछ भी नहीं करना, ये आपके साथ की घटना है, ये आपके साथ की घटना है। तो सीधी सी बात है कि इसे याद रखना आपके लिए सरल है। अब ग्रह नीच के क्यों होते हैं, इस पर भी तर्क होना चाहिए, इस पर भी तर्क होना चाहिए। और इतने अंश पर परमोच्च और फिर वहीं पर परम नीच क्यों हो जाते हैं, इस पर भी तर्क होना चाहिए। इस तर्क को अगले सप्ताह के लिए छोड़ देते हैं। यहां तक की बातें आप विशेषकर अंश को जरूर याद कर लीजिएगा, ये याद करने की आवश्यकता है, क्योंकि याद नहीं करेंगे तो कुंडली में ये जरूरत जब पड़ेगी तो परमोच्च और परम नीच की स्थिति पर आप कुंडली का विश्लेषण ठीक से समझ नहीं पाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करता हूं ये सूत्र आपको बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे, हृदयंगम हो जाएंगे। इजाजत दीजिए, नमस्कार।